आने के पीछे अपना इच्छा है, आए हैं, नीति है, हम अपना इसमें विश्वास रखते हैं आगे।
ब्रेकिंग न्यूज में बड़ी खबर बिहार की राजनीति से निकलकर सामने आ रही है। आपको बता दें कि बिहार में एक बार फिर से बड़ा खेला हो गया है और राजद के विधायक जो भरत बिंद है, जो कि भभुआ से विधायक है, उन्होंने पाला बदलकर बीजेपी का दामन थाम लिया है। और इस तरह से अब तक महागठबंधन से कुल सात विधायक जो है उन्होंने पाला बदलकर बीजेपी का दामन थाम लिया है। और अब ऐसा उम्मीद जताया जा रहा है कि आने वाले समय में बड़ी भगदड़ जो है वह महागठबंधन में देखने को मिल सकती है। तो आइए इन मुद्दों पर बातचीत करते हैं। हमारे साथ सीनियर जर्नलिस्ट Saroj Singh ji मौजूद है, उन्हीं से बातचीत करते हैं। सर, बड़ी खबर आ रही है बिहार की राजनीति से, विधायक ने फिर से पाला बदल लिया है और बीजेपी का दामन थाम लिया है, क्या कहेंगे?
देखिए, हम बार बार कह रहे हैं कि अगला 48 घंटा बिहार की सियासत के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। भरत बिंद जिसकी आप चर्चा कर रहे हैं, बहुत सारे नाम हैं। जैसे रोहतास के इलाके में जो ऑपरेशन सम्राट चौधरी और बीजेपी कर रहे हैं, देखिए मुरारी गौतम उसी इलाके से आते हैं, संगीता कुमारी उसी इलाके से आती है, अब आज एक नया नाम जुट गया भरत बिंद बीजेपी में शामिल हो गया। दो चीज़ें ध्यान में रखना चाहिए हमारे दर्शकों को कि जो विधायक टूट रहे हैं महागठबंधन से, ज़्यादातर विधायक बीजेपी में जा रहे हैं, जनता दल यूनाइटेड में नहीं जा रहे हैं। ये एक बहुत बड़ा साइन है इस बात का कि भाजपा अपने हिसाब से अपनी सरकार बनाने की तैयारी बिहार में है। अगर वो इसी का सिलसिला जारी रखता है, विधायक आते जाएंगे जिसकी पूरी संभावना है। आपको हम बताएं, कांग्रेस के विधायकों में भी बड़ी ट्वीट होने की संभावना है और बहुत जल्द आपको फिर एक ब्रेकिंग न्यूज करना पड़ेगा कि कांग्रेस में भी खेला हो गया और कांग्रेस के बहुत सारे विधायक आ गए हैं, बीजेपी में शामिल हो गए। तो ये जो चीज़ें हैं ये कहीं ना कहीं से ये बतलाती है कि बिहार में अभी बहुत कुछ बचा हुआ है सियासत में।
सर, जैसा कि देखा गया कि सम्राट चौधरी के साथ भरत बिंद उनकी ही गाड़ी में बैठकर विधानसभा पहुंचे हैं और फिर उसके बाद वह सत्ता पक्ष में जाकर बैठ गए, यानी कि बीजेपी के साइड, और विपक्ष के पास जाके नहीं बैठे। तो क्या वजह है इसके? जैसे कि बताया जा रहा है कि विपक्ष आरोप बार बार लगा रही है, यानी राबड़ी देवी लगातार कर रही है कि खरीदा जा रहा है विधायकों को, तो क्या विधायकों की मजबूरी है, वाकई में उन्हें खरीदा जा रहा है या फिर उन्हें इनसिक्योरिटी है किसी बात को लेकर के?
देखिए, खरीद बिक्री, हॉर्स ट्रेडिंग, तमाम चीज़ें इस तरह के आरोप प्रत्यारोप लगते हैं, लेकिन ये साबित होता नहीं है। देखिए, एक परसेप्शन बनता है कि हम उस तरफ पाले में चले गए तो ज़रूर हमको खरीद लिया गया होगा, हमको प्रलोभन दिया गया होगा, हमको कोई आश्वासन दिया होगा। ठीक है, राबड़ी देवी का आरोप दूसरे नेता आरोप लगाएंगे, अभी कांग्रेस वाले भी आरोप लगाएंगे और लोग आरोप लगाएंगे, इस तरह के आरोप लगेंगे। लेकिन जो चीज़ें हो रही है बिहार के सियासत में, विधायक टूट रहे हैं, महागठबंधन के विधायक टूट रहे हैं, बीजेपी में जा रहे हैं। ये एक समझने वाली बात है कि ये आगे वाले एक बड़े महाखेल की एक तैयारी है, एक पृष्ठभूमि तैयार हो रही है। जो बिसात सम्राट चौधरी बिछा रहे हैं बिहार के सियासत में, उसका अंतिम परिणाम क्या होना है? अंतिम परिणाम होना है बिहार में भाजपा की सरकार। इसको लेके नीतीश कुमार भी चिंतित हैं। देखिए, जेडीयू के बहुत सारे नेताओं से मेरी बात हुई है, कल भी हुई है, आज भी हुई है। उनको लगता है कि कहीं ऐसी परिस्थिति नहीं हो जाए कि जनता दल यूनाइटेड के विधायक दल में भी टूट हो जाए। तो वो सारी चीज़ें परिस्थितियों पर निर्भर करेगी। बीजेपी चाहती है कि सरकार चले, स्मूथली चले, महागठबंधन को हम कमज़ोर करते रहें, सरकार ये चले, लोकसभा चुनाव तक चले, आगे की बात आगे देखी जाएगी। लेकिन इस दरमियान महागठबंधन का ऑपरेशन, कांग्रेस का ऑपरेशन, आरजेडी का ऑपरेशन, हो सकता है कि माले का भी ऑपरेशन, हम आपको नई बात बता देते हैं, माले में भी टूट हो सकता है। कोई बड़ी बात नहीं है कि माले के कुछ विधायक टूट के दूसरे पाले में चले आए। तो ये चीज़ें बिहार में हो रही है और भाजपा इसको बहुत ही सलीके से, करीने से अंजाम दे रही है।
सर, यह कहा जा सकता है कि अब कहीं ना कहीं जदयू खेमे में भी डर है कि उनके भी विधायक टूट जाएंगे, नीतीश कुमार भी इनसिक्योर हो गए हैं, और क्या भाजपा चाहती है कि वो अपने दम पे सरकार बना ले?
देखिए, अल्टीमेटली तो यही सब चीज़ें होनी है बिहार के सियासत में, लेकिन हम आपको बताएं, एक लाइन खींची हुई है, एक बारीक लाइन खींची हुई है कि जो सरकार बनी है 28 जनवरी को, उस सरकार को लोकसभा चुनाव तक ठीक ढंग से चलाया जाए। लेकिन जो राजनीतिक परिस्थितियां पैदा हो जाती है, विधानसभा भंग करने की बात हो जाती है, आरजी विधायकों का ऑपरेशन शुरू हो जाता है, जेडीयू विधायकों का ऑपरेशन शुरू हो जाता है, तो ऐसा लगता है कि चीज़ें बीच में कुछ गड़बड़ हो जाएगी, बदल जाएगी। भाजपा जल्दीबाजी में है। सम्राट चौधरी देखिए एग्रेसिव पॉलिटिक्स के लिए जाने जाते हैं, वो रुकना नहीं जानते हैं, वो तुरंत फैसला चाहते हैं। और जिस तरह से देख रहे हैं कि लगातार एक दिन छोड़ के एक दिन छोड़ के विधायक आ रहे हैं बीजेपी में, इसका मतलब है कि सम्राट चौधरी की प्लानिंग एकदम ट्वेंटी ट्वेंटी वाली है। वो टेस्ट मैच और वन डे का मैच नहीं खेलना चाहते हैं, वो ट्वेंटी ट्वेंटी का मैच खेलना चाहते हैं, क्योंकि भाजपा में और बिहार में सम्राट चौधरी को बहुत कुछ साबित करना है और उसी रास्ते पर सम्राट चौधरी आगे बढ़ रहे हैं और अपने आप को साबित भी कर रहे हैं कि बिहार में ये सब चीज़ें भी हो सकती है, अगले को ये समझना चाहिए। तो इसी लाइन पर चीज़ें हैं। भाजपा एक चीज़ क्लियर करना चाहती है कि नीतीश कुमार के साथ जो सरकार बनी है वो लोकसभा चुनाव तक स्मूथली चले, ये भाजपा की इच्छा है, सम्राट चौधरी की इच्छा है, बड़े नेताओं की इच्छा है दिल्ली की। लेकिन अगर बीच में कहीं कोई गड़बड़ होता है तो भाजपा का प्लान बी बिल्कुल तैयार है, वो प्लान बी को अंजाम दे देगी।
सर, मेरा आखिरी सवाल है आपसे कि आखिर विधायकों की कौन सी ऐसी मजबूरी है जिसकी वजह से वो पाला बदल रहे हैं? जैसा कि देखा जा रहा है कि जब से सरकार बदली है उसके बाद से विपक्ष के जितने भी विधायक हैं या बड़े नेता हैं उनके घर पर जांच एजेंसियों की छापेमारी चल रही है, तो क्या कुछ ऐसे भी विधायक हैं जिनको मजबूरी में पाला बदलना पड़ रहा है सेफ रहने के लिए?
देखिए, कुछ ना कुछ तो कारण होता ही है। अब जैसे भरत बिंद को लेके जैसे आज जो शामिल हुए हैं उनके लिए तो कोई छापा वगैरह वाला कोई मामला नहीं है।
अब वो शामिल हुए हैं, बहुत सारी चीज़ें होगी, सम्राट चौधरी से बात हुई होगी, बीजेपी के नेताओं से बात होगी, उनकी आगे की राजनीति की बात होगी, क्योंकि जो मोमेंटम बना है राम मंदिर के बाद, हम बराबर बोलते हैं जो ब्रांड मोदी है, राम मंदिर का अपना ये तजुर्बा है, उसका ये लहर वाली बात कही जाती है, या भाजपा का जो अपना संगठन और संसाधन की क्षमता है, उससे भाजपा बहुत सारे विधायकों को ऐसा लगता है कि बीजेपी के साथ हम रहेंगे तो हमको फ़ायदा होगा। तो इसी परिस्थिति में चीज़ें उल्टा पुल्टा हो रही है, विधायक उधर से उधर आ रहे हैं, लोग अपना आगे का भविष्य देख रहे हैं और आ रहे हैं बीजेपी के तरफ। जैसे कल परसों ही बहुत भाजपा नेताओं ने कहा कि ये नरेंद्र मोदी का अट्रैक्शन है जो भाजपा के के साथ दूसरे दलों के विधायक आ रहे हैं, लेकिन एक रणनीति है, एक होमवर्क किया गया है और उसी होमवर्क के तहत ऑपरेशन कांग्रेस भी होगा और जो आरजेडी का तो जो हो रहा है सो हो ही रहा है।
सर बहुत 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 धन्यवाद। तो देखिए, फ्लोर टेस्ट के पहले तो तेजस्वी यादव बड़ा खेला की बात कर रहे थे, लेकिन जब से बिहार में एनडीए की सरकार बनी है उसके बाद से लगातार खास करके राजद के साथ ही खेला पे खेला होते जा रहा है। एक एक करके उनके अब तक छह विधायक जो है वो पाला बदल चुके हैं और वह जो बीजेपी का दामन थाम चुके हैं। वहीं अगर पूरा ओवरऑल महागठबंधन की बात करें तो अब तक महागठबंधन में सात विधायकों की टूट हो चुकी है और वो बीजेपी का दामन थाम चुके हैं। और ऐसे में उम्मीद जताई जा रही है कि भाजपा कुछ बड़ा प्लान कर रही है, भाजपा बड़े प्लान की तैयारी में जुटी हुई है और आने वाले समय में जो है और भी ऐसी टूट देखने को मिल सकती है और भी महागठबंधन के विधायक जो है वो इनका साथ छोड़कर बीजेपी का दामन थाम सकते हैं। तो आपको क्या लगता है, क्या वाकई में ऐसा होगा और ऐसा होता है तो इसके पीछे की वजह क्या है? आप अपने विचारों को कमेंट करके हमारे साथ साझा करें। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। आगे की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहे Capital TV Bihar. धन्यवाद।